हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं बहुत ही इजी मसालों से chicken lollipop, जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीक़ों से मैंने बनाया है। आप भी बनाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि कैसा है। चलते हैं हम अपने lollipop की तरफ। पहले तो हमने ले लिया मिक्सी जार, दो इंच अदरक, लहसुन की कलियाँ दस से बारह और मिर्ची लिया है हरी आठ और एक चम्मच ज़ीरा। इसको हम बारीक पेस्ट बना लेंगे। ये हमने थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना लिया। हमने चिकन को अच्छे से धो लिया है। 400 ग्राम चिकन है, इस पर हम डालेंगे बारीक ब्लैक पेपर। अब इसमें हम डालेंगे अपना मसाला, अभी हमने जो पीसा था, और इसके साथ हमें डालना है एक अंडे भी, क्योंकि अंडे से हमारा मसाला जो अच्छे से पकड़ लेता है। और थोड़ा सा रेड कलर डालेंगे क्योंकि ये lollipop है, lollipop तो लाल होता है। और पिसा हुआ ज़ीरा भी डालेंगे। इनको डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आप कहीं जाइएगा मत, हमारे पास तंदूर नहीं है, पर हम इसमें स्मोकी फ्लेवर ज़रूर लाएंगे। अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे, बहुत ही अच्छे से बार बार मिक्स करेंगे ताकि पूरे में मसाले अंदर तक पहुंच जाएंगे। मैंने कोयले को अच्छे से पहले ही लाल कर लिया था, फॉल पेपर रखा, उसके ऊपर मैंने अपना कोयला रखा और थोड़ा सा आप तेल घी कुछ भी डालेंगे, मैंने थोड़ा सा तेल डाला है। अब ये देखिए आया ना फ्लेवर। अब हम इसे अच्छे से कवर कर देंगे। कवर करेंगे तब तक जब तक इसका पूरा धुआं ख़त्म ना हो जाए। अब इससे आएगा एक स्मोकी फ्लेवर जो बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू होती है, तंदूर वाला आता है। आप मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए, कमेंट भी कर लीजिए और लाइक भी। ये हो गया हमारा फ्लेवर, इसमें आ गया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और दो चम्मच हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर पाउडर, क्योंकि ये हमारा है lollipop तो इसमें ये बहुत ज़रूरी है। अब हम इसे फ्राई करेंगे अच्छे से। पहले हम मिक्स करेंगे, मिक्स करके साइड में रख देंगे। तेल तो हमारा गर्म हो रहा है। अब हमने लिया है ब्रेड क्रम्ब, इसके ऊपर से हमें कोट करने के लिए, क्योंकि lollipop है, आसान तरीके से है तो थोड़ा तो बनता है ब्रेड क्रम्ब भी। इसे हम अच्छे से दबा दबा के ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे ताकि ये हमारे तेल में फटे नहीं और lollipop अच्छे से तैयार हो जाए। हम इसी तरीके से सारे lollipop में लगा लेंगे दबा दबा के। ये हो गया हमारा रेडी। अब चलते हैं हम एक एक पीस को करेंगे पूरा, एक साथ ही नहीं करना है, हमें एक एक पीस को करना है। एक साथ आप कर देंगे तो ये चिपकने लगेगा। आप लोग के लिए मैं इतना मेहनत करती हूँ, एक अच्छा सा कमेंट तो ज़रूर कर दिया करिए, क्योंकि आप लोग के कमेंट से मुझे एक मोटिवेशन मिलता है। ये एक सीक्रेट है जो कोई भी ढाबा या रेस्टोरेंट वाले बताते नहीं हैं, बाकी ये सीक्रेट मैं आपको बता रही हूँ जो कोई नहीं बताएगा। ये एक एक पीस करके मैंने सारे ऐसे ही तैयार कर लिया और हमारा तेल भी बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया। अब इसे स्लो कर देंगे और एक एक पीस डालेंगे। आपको पता है कि lollipop कैसे डालना है, एक साथ नहीं डालना है, एक एक करके डालना है और इसे धीमी आंच से गोल्डन ब्राउन करना है ताकि ये अंदर तक पक जाए। जब तक ये पक रहा है, आप बताइए आपको lollipop पसंद है कि नहीं पसंद है? मुझे तो ये बहुत पसंद है, दाल के साथ अगर मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। अच्छे से इसे गोल्डन ब्राउन करें और बीच बीच में इसे चलाते रहें, उलट पलट करते रहिए ताकि ये अच्छे से चारों तरफ पक जाए, कहीं से कच्चा ना रह जाए। और वैसे तो ये होता ही बहुत टेस्टी है, पर देख के मेरे मुंह में वैसे ही पानी आने लगा है। आपके मुंह में भी पानी आने लगा होगा। चलिए आप भी अपने घर में बनाइए जल्दी से और मुझे कमेंट में बताइए कि कैसा लगा ये आसान सी रेसिपी आपको। ये हमारा हो गया है गोल्डन ब्राउन। अब मैं इसे निकालूंगी।
धीरे धीरे करके मैं इसे निकाल लूँगी। इसके बाद भी जो है उसके बाद हम अब दूसरा पीस डालेंगे अपना। एक एक करके डालेंगे, साथ में नहीं डालना है। इसी तरह हम सारे अपना फ्राई कर लेंगे। मैंने इसी तरह अपने अब दूसरा पीस डालना शुरू किया है। मैं इसे भी फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसे प्लेटिंग करती हूँ। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा फॉल पेपर लगा दिया है ऊपर ऊपर पकड़ के खाने के लिए, क्योंकि रेस्टोरेंट में हम कभी भी जाते हैं तो chicken lollipop जो है वो इसी तरह से सजा कर देते हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। क्यों ना हम घर में रेस्टोरेंट स्टाइल बनाएँ। ये मैंने प्याज की थोड़ी प्लेटिंग कर दी और एक एक पीस करके अच्छे से सजावट कर दिया है। अब लगा ना आपको रेस्टोरेंट स्टाइल, देख के लग रहा है ना बिल्कुल बाहर जैसा। बाहर का फील हम घर पे क्यों ना लाएं। अगर बच्चे देखते हैं ये खुश हो जाते हैं कि हमने बाहर से ऑर्डर किया, पर उन्हें क्या पता कि हमने ये घर में बनाया। बाकी आपको खाकर बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने घर में बनाया है। ये बिल्कुल इसका टेस्ट ढाबे और रेस्टोरेंट जैसा है। थोड़ा सा नींबू मैंने इसके ऊपर डाल दिया और चाट मसाला भी आप ज़रूर डालिए, मज़ा इसका दोगुना बढ़ जाता है। बाकी ये हो गया हमारा तैयार। मैंने दाल के साथ बनाई है, आप भी बनाइए और इन्जॉय करिए। Okay, bye bye.